आज का अपना टॉपिक है डिसीज़। डिसीज़ मतलब कि क्या होता है, बीमारी। अब आपको बताएंगे बीमार। सबसे पहले एक बात जो सबसे ज़रूरी है बताना कि बीमारी क्या है, बीमारी की डेफिनेशन क्या है, एग्जैक्ट बीमारी की डेफिनेशन क्या है। बीमारी की जो सबसे सटीक डेफिनेशन है वो ये होगी कि जब अपना शरीर शारीरिक अवस्था, मतलब हमारे शरीर की जो शारीरिक अवस्था है एक सामान्य अवस्था में काम कर पा रहे हैं हम, तो यानी कि हम बीमार नहीं हैं। और बीमारी भी कई तरीके होते हैं, मानसिक बीमारी होती है, शारीरिक बीमारी होती है, ठीक है। मानसिक व्यक्ति बीमार कैसे है, उसके दिमाग में अगर नकारात्मक यानी कि नेगेटिव नेगेटिव विचार कंटिन्यूसली आए जा रहे हैं तो वो व्यक्ति भी अपने आप में बीमारी कहलाएगा। जैसे कि आ, सबसे पहले अपन देखते हैं शरीर की वह अवस्था जिसमें शरीर के सामान्य क्रियाएं बाधित हों उसे क्या कहते हैं, उसे रोगावस्था कहते हैं। रोगावस्था मतलब रोग की अवस्था यानी डिसीज़ की अवस्था। तो मेन पॉइंट ये रोगावस्था कहते हैं, कौन से, जिसमें शरीर की सामान्य क्रियाएं बाधित हो जाती हैं। अपन बात करेंगे कि डिसीज़ होती है कितने टाइप की होती है। सबसे पहले तो जैसे सभी जानते हैं कि डिसीज़ दो टाइप की होती है, संक्रामक और असंक्रामक। असंक्रामक होता है नॉन इन्फेक्शियस और संक्रामक मतलब इन्फेक्शियस। तो इन्फेक्शियस में जो रोगाणु होते हैं, रोगाणुओं को बोलते हैं पैथोजेंस। क्या बोलते हैं रोगाणुओं को? Pathogens, P A T H O G E N S. Pathogens हमारे होते हैं चार टाइप के, virus, bacteria, protozoa और फंगी। क्या? Virus, bacteria, protozoa, fungi. Virus को बोलते हैं hindi में विषाणु। वायरस से याद रखना विषाणु, क्योंकि सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन जो होती है ना एक एग्जाम में वो ये होती है कि हम याद कर लेते हैं वायरस, उसके बाद पेपर में लिखा जाता है विषाणु, तो समझ में नहीं आता कि विषाणु क्या है, बैक्टीरिया है या वायरस है। तो याद रखना वी से वायरस, we से विषाणु, ठीक है। उसके बाद क्या बात करते हैं अपन बैक्टीरिया के। बैक्टीरिया का मतलब होता है जीवाणु। प्रोटोजोआ को प्रोटोजोआ बोलते हैं, फंजाई को बोलते हैं कवक। फंजाई क्या है? कवक। तो सबसे और उसके बाद बात करेंगे नॉन इन्फेक्शियस मतलब कि असंक्रामक। असंक्रामक मतलब जो चीज़ें संक्रमण के द्वारा नहीं फैली जाती। शरीर के अंग की क्रिया ना करना या अर्ध क्रिया करने की स्थिति में शरीर का अगर कोई अंग है वो या तो पूरी तरह से इनएक्टिव हो गया या फिर क्रिया नहीं कर रहा या फिर वो अर्ध क्रिया कर रहा है, मतलब कि जो उसका पूरा काम है वो काम नहीं कर पा रहा है, तो उस कंडीशन में हम क्या बोलेंगे, ये व्यक्ति बीमार है या फिर ये नॉन इन्फेक्शियस बीमारी है। जैसे कि ये बीमारी किससे होती है? मदिरा से होती है। जो व्यक्ति दारू पीते हैं, मदिरा पान करते हैं उनमें। स्मोकिंग से होती है, सिगरेट पीने वालों व्यक्तियों में। ड्रग्स लेने से, टॉक्सिक केमिकल, टॉक्सिक केमिकल्स कौन से होते हैं, जैसे कि भोपाल में गैस कांड हुआ था एम आई सी, उसके थ्रू भी ये बीमारी हो जाती है। उसके बाद बात करेंगे टॉक्सिक सनलाइट से हो जाती है, सनलाइट से बीमारियाँ हो जाती है। उसके बाद होती है radio active elements. Radio active elements कौन से कौन से होते हैं? यूरेनियम, थोरियम और रेडियम। कौन से रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स, मतलब जो बहुत हानिकारक किरणें छोड़ते हैं उन्हें बोलते हैं radio active elements. Uranium, thorium और रेडियम, ये तीनों, ठीक है। अब देखते हैं कि नॉन इन्फेक्शन, सबसे पहले हम ये दो जो छोटे छोटे टॉपिक हैं इन्हें कवर कर लेते हैं, क्योंकि वायरस और बैक्टीरिया में बहुत बीमारियां हैं, तो उसे अपन अभी पहले इन्हें क्लियर करने के बाद उसके बाद चलेंगे वायरस और बैक्टीरिया में। मैं समझाऊंगा भी, साथ में रट भी लेना कि रटने का भी तरीका बता दूं कि इन्हें याद कैसे करना है, क्योंकि अपने को एग्जाम निकालने से मतलब है, है ना, इतना ज़्यादा समझ के कोई डॉक्टर तो बनना नहीं है। सबसे पहले बात करते हैं हम अस्थमा की। अस्थमा आपने देखा होगा कि जो ट्रैफिक पुलिस वाले रहते हैं रोड पे, ज़्यादातर ट्रैफिक पुलिस वालों को अस्थमा बीमारी से ग्रसित मिलेंगे आपको। क्यों मिलेंगे? क्योंकि अस्थमा बीमारी जो होती है वो किससे होती है? डस्ट से। और एक ट्रैफिक पुलिस वाला चौराहे पर खड़ा रहेगा तो उसे डस्ट का सामना तो करना ही पड़ेगा। तो अस्थमा किससे होगी? डस्ट से। उसके बाद बात करेंगे हम कैंसर की। कैंसर कैंसर को क्या बोलते हैं hindi में? कर्क बोलते हैं, कर्क, ठीक है, कैंसर को कर्क। ये इसका कैंसर का होता क्या है? कैंसर में अनकंट्रोल्ड सेल डिवीजन, अनियंत्रित कोशिका विभाजन हो जाता है। किसमें? कि कोशिका विभाजन जो होता है ना वो अनियंत्रित तरीके से होता है, जिससे क्या कैंसर की पहचान उसके। और जो कैंसर की हम अध्ययन करते हैं उसे बोलते हैं ऑन्कोलॉजी। क्या बोलते हैं कैंसर के अध्ययन को? Study of cancer is known as oncology. फिर आता है डायबिटीज़। क्या डायबिटीज़ भी असंक्रामक बीमारी है। उसके बाद पार्किंसंस। पार्किंसंस में क्या होता है, व्यक्ति का जो शरीर होता है वो कंपन करने लगता है, हाथ कांपने लगते हैं। शुरुआती स्टेज में आप अगर कंपन पहचान करना है तो क्या क्या चेक करना पड़ेगा कि आपके हाथ हाथ कांपने लगे तो समझ जाओ पार्किंसंस का ये सबसे पहला लक्षण है। उसके बाद बात करेंगे अल्जाइमर्स की। <clears throat> Condition in which permanent memory is affected. आपको लंबे समय तक कुछ याद नहीं रह रहा है, आपकी परमानेंट मेमोरी है वो अफेक्ट हो रही है। परमानेंट मेमोरी कहाँ पर होती है? आपको मैंने ब्रेन बताया था, अगर आपने ब्रेन वाला वीडियो पूरा बहुत ध्यान से देखा हो तो आपको समझ आ जाएगा कि परमानेंट मेमोरी कहाँ रहती है। परमानेंट मेमोरी हमारे टेम्पोरल लोब में रहती है। टेम्पोरल लोब जो कान के ऊपर वाले हिस्से में, ये वाले दिमाग में रहता है टेम्पोरल लोब। वहाँ कौन सी, तो ये जो टेम्पोरल लोब में जो मेमोरी रहती है हमारी परमानेंट मेमोरी, ये अगर अफेक्टेड हो जाए तो इस कंडीशन में कौन सी बीमारी होती है? ये होती है अल्जाइमर, ठीक है। <clears throat> फिर अपन बात करेंगे किसकी, अब बात करते हैं फंगस की, फंजाई की। फंजाई यानी कवक। <clears throat> ये हो गया आपके नॉन इन्फेक्शियस DISEASE'S, ठीक है। नॉन इन्फेक्शियस में कौन सी कौन सी है? Asthma, cancer, diabetes, Parkinson, Alzheimer, ये सारी हो गई आपकी नॉन इन्फेक्शियस, मतलब असंक्रामक। ये बीमारियां फैलती नहीं है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं जाती हैं, ये पर्टिकुलर किसी व्यक्ति के अंदर ही होती हैं। <clears throat> अब हम बात करेंगे इन्फेक्शियस की। इन्फेक्शियस में भी किसकी बात करेंगे? संक्रामक की। तो संक्रामक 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 में हम देख रहे हैं सबसे पहले फंजाई। फंजाई यानी कवक। तो सबसे पहले तो कवक आती कहाँ से, कवक कैसे, पूरा कवक का इतिहास बताते हैं। देखो, जैसे कोई पेड़ का तना अगर टूट के गिर गया है तो अगर वो गिर गया है उसके अंदर थोड़ा बहुत तो मॉइस्चर रहेगा, तो मॉइस्चर मिलने, अगर कोई स्पोर्स रहते हैं, ये देखा होगा आपने शायद कभी ध्यान दिया होगा, ऐसी चीज़ें, ये स्ट्रक्चर आपको आम देखने के लिए मिल जाएंगे। ये तो ये क्या है, इसमें जो स्पोर्स रहते हैं ना, ये वाले जो स्पोर्स हैं अंदर वाले, ये स्पोर्स धूल की तरह हवा में उड़ते हैं। किसकी तरह? धूल की तरह हवा में उड़ते हैं। कैसे उड़ते हैं? धूल की तरह हवा में उड़ते हैं। तो मॉइस्चर मिलने पर स्पोर्स एयर में उड़ते हैं, वो लकड़ी पर कहाँ के लकड़ी पर आके जम जाएंगे। जैसे ये स्पोर्स उड़ रहे हैं, हवा में उड़ रहे हैं, ये अगर यहाँ मॉइस्चर मिल गया तो यहाँ आके ये स्पोर्स जम जाएंगे, जम जाएंगे तो ये क्या करेंगे, इस लकड़ी से, इस लकड़ी में जितना भी कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन है, कितना, जितना भी कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन है, उस कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन को ये स्पोर्स अपने अंदर ग्रहण कर लेंगे। क्या कर लेंगे, ग्रहण कर लेंगे। और जब तक इसके अंदर थोड़ा भी एनर्जी बची है, ये पूरे एनर्जी चूसने के बाद फिर हवा में उड़ जाते हैं। कैसे, फिर हवा में उड़ जाते हैं। तो ये उड़ते हैं यानी कि हवा में उड़ते हैं। हवा में उड़ने से क्या व्यक्ति के कांटेक्ट में भी आते होंगे। इन्हें क्या कहते हैं, सेप्रोफाइट्स कहते हैं। ये जो उड़ रहे हैं सेप्रोफाइट्स कहते हैं। ये खाना कहाँ से बनाते हैं अपना, फूड फ्रॉम डेड बॉडीज, चाहे वो पेड़ की हो, चाहे वो किसी व्यक्ति की हो, किसी भी हो, एनिमल या प्लांट यानी पादप या जंतु, दोनों में से किसी की भी डेड बॉडी से सेप्रोफाइट्स फूड बनाते हैं अपना। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन पूरा चूस लेते हैं। अब देखते हैं यह रोग त्वचा पर संक्रमित होते हैं। कैसे, यह रोग त्वचा पर संक्रमित रोग, सबसे पहले तो जैसे कि हम इन्फेक्शंस पढ़ रहे हैं यानी कि संक्रामक, तो क्या यह रोग कैसे रहते हैं, संक्रमित रहेंगे। फंजाई से रिलेटेड सारे रोग संक्रमित हैं। यह रोग त्वचा पर संक्रमित होते हैं तथा हवा व स्पर्श द्वारा। कैसे होते हैं ये, या तो हवा के द्वारा फैलेंगे या फिर स्पर्श द्वारा। स्पर्श मतलब होता है टच, स्पर्श मतलब ये हो गया आपका टच, टच के द्वारा फैलते हैं। तो अब इन रोग को देखते हैं, जैसे कि ये हो गया रिंगवॉर्म। रिंगवॉर्म का रिंगवॉर्म होता है ना, आपको देखो दांत खाज खुजली, ये तो रिंगवॉर्म किससे होता है, माइकोस्पोरम। इसका फंजाई कौन सा है, इसका फंजाई है माइकोस्पोरम। याद रखना ये बहुत यही पूछा जाता है कि रिंगवॉर्म का आपका फंजाई कौन सा है, या फिर रिंगवॉर्म किस कैटेगरी में आता है, इन्फेक्शियस नॉन इन्फेक्शियस, या फिर रिंगवॉर्म किससे होता है, निम्न में से किस पैथोजन से होता है, यानी किस रोगाणु से होता है, वायरस से होता है, बैक्टीरिया से होता है, प्रोटोजोआ से होता है, या फिर फंजाई से होता है। तो रिंगवॉर्म होता है किससे, माइकोस्पोरम। और ये संक्रमण किससे होता है, स्किन के थ्रू संक्रमण संक्रमण इसका संक्रमण होता है, रिंगवॉर्म माइक्रोस्पोरम स्किन। उसके बाद बात करेंगे एथलीट फुट। एथलीट फुट इसमें क्या है, ट्राइकोफाइटम। इसका फंजाई क्या है एथलीट फुट का, ट्राइकोफाइटम, ट्राइकोफाइटम। और ये किससे फैलता है, ये स्किन से फैलता है। किससे, इसका संक्रमण कहाँ से होगा, इसका संक्रमण होगा स्किन से। एथलीट फुट का मतलब नाम पे नहीं जाना कि एथलीट फुट मतलब एक बीमारी और होती है, उसमें पैर का साइज बहुत बड़ा, वो हाथी पाँव होती है, वो बीमारी जिसकी बात दिमाग में आ रहा है ना आपके, वो बीमारी है हाथी पाँव। बट ये एथलीट फुट, इसमें क्या उंगलियों के बीच में, उंगलियों के बीच में दाद खाद टाइप की थोड़ी सी वो वैसा हो जाता है, मतलब ये एथलीट फुट उसे बोलते हैं। उसके बाद आपको जो एलर्जी होती है, एलर्जी किससे होती है, स्पोर्स ऑफ एस्परजिलस। किसका, स्पोर्स ऑफ एस्परजिलस। एस्परजिलस क्या डस्ट, वो डस्ट माइक्रोस्कोपिक डस्ट है। एस्परजिलस क्या है, माइक्रोस्कोपिक डस्ट है। तो ये एलर्जी, ये हमारा फंजाई पूरा कंप्लीट हो गया। ठीक है, फंजाई में कौन सी कौन सी, रिंगवॉर्म है। रिंगवॉर्म किससे होता है, माइक्रोस्पोरम से। उसके बाद आता है एथलीट फुट। एथलीट फुट किससे होता है, ट्राइकोफाइटन से, ट्राइकोफाइटन। और एलर्जी, एलर्जी किससे होती है, dust spores of Aspergillus. Spores मतलब ये वाला पार्ट जो मैं आपको बताया था ना, सेप्रोफाइट्स, एस्परजिलस। अब अपन बात करेंगे किसकी, प्रोटोजोआ की। ये प्रोटोजोआ, हाँ हमारा फंगस हो गया, नॉन इन्फेक्शियस यानी असंक्रामक हो गई। अब अपन देखेंगे फंग प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ क्या? परजीवी। प्रोटोजोआ को क्या बोलते हैं? परजीवी बोलते हैं। और ये होता कैसे? ये कोशिकीय रूप में पाया जाता है। किसके रूप में? सेल्यूलर फॉर्म में पाया जाता है, ठीक है। अब मैं इनके सीधे आपको बीमारी बताता चलता हूँ, <clears throat> इनके बीमारी का जो प्रोटोजोआ है वो बताता चलता हूँ कि कौन सा अंग इफेक्ट करेंगे ये बता रहा हूँ, और साथ में किससे फैलेंगी ये बताता चलता हूँ, क्योंकि यही चार चीज़ों में से कुछ पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी? मलेरिया की। तो मलेरिया किस चीज़ से होता है? मलेरिया सबसे पहले तो मलेरिया फैलता है मादा एनिफिलीज मक्खी से। किससे? सॉरी मच्छर से। क्या? मादा एनिफिलीज से मलेरिया, ठीक है। मलेरिया का जो प्रोटोजोआ है वो कौन सा है? Plasmodium vivax. क्या है? Plasmodium vivax. Malaria का जो प्रोटोजोआ है उसे बोलते हैं प्लाज्मोडियम वाइवैक्स। और ये इन्फेक्टेड क्या करेगा? ये करेगा आर बी सी, मांसपेशियां और अस्थियां। आर बी सी मतलब प्लेटलेट्स, ठीक है। मलेरिया होने पर भी प्लेटलेट्स कम होते हैं। आर बी सी, मांसपेशियां और अस्थियां, सॉरी प्लेटलेट नहीं, आर बी सी आपकी जो प्रतिरक्षा तंत्र है उसे कमजोर करता है। प्लेटलेट्स से इसका कोई संबंध नहीं है, इसका आर बी सी है। मलेरिया क्या करता है? आपकी प्रतिरक्षा तंत्र को कमजोर करता है, मतलब कि आपकी इम्यूनिटी सिस्टम जो है उसे वीक करता है, ठीक है। तो आर बी सी कम करेगा, मांसपेशियां और अस्थियां। उसके बाद बात करें हम काला आजार। काला आजार मतलब शायद नाम से आपको समझ में आ रहा होगा कि काला आजार का मतलब रहता है बुखार, यानी कि अब काला आजार इतना फेमस है तो इसका नाम क्या है? तेज बुखार। काला आजार में तेज बुखार। ये किससे, इसका प्रोटोजोआ कौन सा है? इसका प्रोटोजोआ है लेशमैनिया। इसका प्रोटोजोआ का नाम क्या है? लेशमैनिया। ये सिंगुलर सिंगुलर सेलुलर organism है। क्या? सिंगल सेलुलर organism है, मतलब ये यूनिसेलुलर है। मल्टी सेलुलर मतलब बहुकोशिकीय है, सिंगुलर मतलब सिंगल एक कोशिकीय है, तो एक कोशिकीय को बोलते हैं सिंगुलर सेलुलर बोल दो, या फिर आप बोलो यूनिसेलुलर organism है। ये कहाँ फैलता है? ये त्वचा में, रक्त और तंत्रिका तंत्र, ठीक है। तंत्रिका तंत्र मतलब नर्वस सिस्टम। काला आजार क्या करता है? आपके नर्वस सिस्टम को इन्फेक्ट करता है, त्वचा को इन्फेक्टेड इन्फेक्ट करता है और साथ में आपके रक्त को भी इन्फेक्ट करता है। <clears throat> उसके बाद ये फैलता किससे है? ये फैलता है सैंड फ्लाई से, ठीक है। ये किससे फैलता है? सैंड फ्लाई से। उस सैंड फ्लाई का नाम क्या है ये देख लो, फीमेल फ्लीबोटो फ्लीबोटोमाइन। क्या नाम है? फ्लीबो फीमेल फ्लीबोटोमाइन, फ्लीबोटोमाइन सैंड फ्लाई, ये सैंड फ्लाई का नाम है, याद रखना। काला आजार, लीशमैनिया, सिंगुलर सेलुलर organism में त्वचा, रक्त, तंत्रिका तंत्र, तीन चीज इन्फेक्ट करता है ये। और ये फैलता है सैंड फ्लाई, जिस सैंड फ्लाई का नाम क्या है? फ्लीबोटोमाइन सैंड फ्लाई। फिर अपन बात करेंगे गार्डियासिस। क्या गार्डियासिस? ये क्या है? अ टाइप ऑफ एंट्राइटिस है। एंट्राइटिस मतलब होता है छोटी आंत जो होती है व्यक्ति की, उसमें संक्रमण हो जाता है। क्या होता है? छोटी आंत में संक्रमण का होना कहलाता है एंट्राइटिस। तो <clears throat> अब ये क्या गार्डियासिस, ये क्या एक टाइप है एंट्राइटिस, एंट्राइटिस का। अब ये इसका प्रोटोजोआ कौन सा है? इसका प्रोटोजोआ है गार्डियासिस इंटेस्टिनल्स। मतलब इंटेस्टिनल से नाम से समझ में आ रहा है कि ये इंटेस्टाइन को ही इफेक्ट करेगा। किसे इफेक्ट करेगा? इंटेस्टाइन को। इंटेस्टाइन मतलब आंतें, ये करेगा आपके इंटेस्टाइन को इफेक्ट करेगा। अब कौन से इंटेस्टाइन को इफेक्ट करेगा? ये इन्फेक्ट करेगा आपके स्मॉल इंटेस्टाइन को। जैसे कि एंटराइटिस का जो एंटराइटिस मतलब जो संक्रमण है वो ही छोटी आंत में हो रहा है, तो सबसे पहले तो ये इंटेस्टाइन को, आपके स्मॉल इंटेस्टाइन को इफेक्ट करेगा। और ये फैलता कैसे? ये फैलता है कॉन्टेमिनेटेड फूड एंड वाटर से। कॉन्टेमिनेटेड मतलब संक्रमित खाने या फिर पानी से ये फैलता है, ठीक है। ये आपके हो गए, यानी कि protozoa कंप्लीट हो गया आपका, फंजा कंप्लीट हो गया और नॉन इन्फेक्शियस या असंक्रामक बीमारी कंप्लीट हो गया। अब मैं बात करूंगा वायरस या बैक्टीरिया की। तो मैं एक मिनट बोर्ड को रफ करता हूँ पूरा, उसके बाद ये आपको वायरस और बैक्टीरिया की पूरी बीमारी लिख के ये बताता हूँ, ठीक है। तब तक आप इनका एक बार रिवीजन कर लो। तो ये है कौन सी आ, वायरस मतलब विषाणु और बैक्टीरिया मतलब जीवाणु। तो अब मैं आपको बताऊंगा कौन सी कि वायरस से कौन सी बीमारियां होती हैं और बैक्टीरिया से कौन सी बीमारी होती है, यानी विषाणु और जीवाणु से होने वाली बीमारी। तो सबसे पहले मैं आपको एक बहुत Common चीज़ बताता हूँ कि जैसे बैक्टीरिया की जितनी भी बीमारी हैं उनकी जो बैक्टीरिया हैं वो लगभग लगभग उसी के नाम से हैं। किसके नाम से हैं? वो उसी के नाम से हैं। जैसे ट्यूबरक्लोसिस का टी वो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, एंथ्रेक्स का बेसिलस एंथ्रेसिस, पर्ट्यूसिस का बॉर्डेटेला पर्ट्यूसिस, डिप्थीरिया का डिप्थीरियन, टिटनेस का टिटनाई, गोनेरिया का गोनेरिया, सिफिल्स का सिफिल्स का अलग है, कोलेरा का कोलेरी, लेप्रोसी का लेप्रोसी। सिर्फ सिफिल्स का आपको याद करना पड़ेगा कि पैलिडम है, ठीक है। चलो तो अब मैं आपको एक एक करके सबके बारे में जानकारी देता चलता हूँ। तो अपन बात करते हैं कहाँ से? विषाणु से। विषाणु मतलब वायरस। <clears throat> जैसे वी से स्टार्ट वायरस होता है, वी से स्टार्ट विषाणु हो रहा है। सबसे बड़ी कंफ्यूजन यही रहती है। तो सबसे पहली बीमारी कौन सी है? Chicken pox. Chicken pox को क्या बोलते हैं हम देसी भाषा में? अपनी माता। क्या आती है? माता आ जाती है ना वो। वेरिसोला जेस्टर, ये किसका, किससे होती है, कौन से वायरस से होती है? ये होती है वेरिसेला जोस्टर से। क्या नाम है वायरस का? वेरिसोला जोस्टर। कहाँ ये कौन से अंग को इन्फेक्टेड करती है? ये करती है ब्लड को, यानी कि रक्त को, त्वचा को और तंत्रिका तंत्र यानी कि नर्वस सिस्टम। क्या? Blood, skin and nervous system. और ये इसका जो संक्रमण का माध्यम है वो कैसे कैसे वायरस कैसे फैलता है इसका? संपर्क से या फिर बॉडी फ्लूइड से, पसीने से, लार से, ठीक है, बॉडी फ्लूइड से। उसके बाद बात हम करेंगे स्मॉल पॉक्स। तो जैसे चिकन पॉक्स तो बड़ी माता, स्मॉल पॉक्स छोटी माता। स्मॉल पॉक्स को क्या बोलते हैं? वेरियोला। स्मॉल पॉक्स का जो वायरस है उसे क्या बोलते हैं? उसका नाम है वेरियोला वायरस। इनका जो इन्फेक्टेड ऑर्गन्स हैं वो सेम है और <clears throat> infection का मीडियम सेम है। जैसे ये रक्त, त्वचा और तंत्रिका तंत्र यहाँ इनके इन्फेक्ट होते हैं। और उसके बाद इन्फेक्शन फैलता कैसे है? संपर्क या बॉडी फ्लूइड से, ठीक है। बॉडी फ्लूइड वही पसीना और लार। उसके बाद बात हम करेंगे मिसल्स की। मिसल्स को बोलते हैं खसरा। क्या? खसरा, hindi में बोलते हैं मिसल्स को खसरा। मिसल्स का वायरस कौन सा है? रियूबेला। मिसल्स का कौन सा वायरस है? क्या बोलते हैं इस वायरस को? रियूबेला। इसमें क्या होता है? देखो, इसमें जो इन्फेक्टेड ऑर्गन्स रहेंगे वो कौन से कौन से रहेंगे? रक्त रहेगी, ठीक है, रक्त रहेगा, ब्लड, त्वचा, स्किन, तंत्रिका तंत्र, नर्वस सिस्टम।
प्लस ये क्या, काफिंग कूफिंग लंग्स मतलब खांसी, <clears throat> जो अंदर फेफड़ों से जो खांसी आती है ना, वो वाली जोर वाली खांसी। ये फैलता कैसे? ये स्पर्श से फैलता है, मतलब टच करने से। कौन सा? मिसल्स, याद रखना, खसरा हो किसी को दूर ही रहना। उसके बाद बात करते हैं हम पोलियो की। <clears throat> Polio मतलब पोलियो किससे फैलता है? पोलियो पोलियो वायरस से फैलता है, ठीक है। इसके जो इन्फेक्टेड ऑर्गन्स हैं, जो संक्रमित अंग हैं, वो कौन से कौन से हैं ऑर्गन्स? हाँ, स्मॉल इंटेस्टाइन मतलब छोटी आंत, ब्लड मतलब रक्त, और ब्रेन मतलब दिमाग। दिमाग कैसे? तंत्रिका तंत्र को इन्फेक्ट करता है। ये कैसे करता है? नर्वस सिस्टम को, जिसके थ्रू दिमाग अपने आप ही इन्फेक्टेड हो जाता है। और ये ये जो बीमारी है पोलियो, ये फैलती कैसे है? संक्रमित जल यानी कॉन्टेमिनेटेड वाटर, भोजन और या फिर मातृ दूध से, माँ के दूध से, या फिर भोजन या संक्रमित जल, इससे कौन सी बीमारी फैलती है? पोलियो। पोलियो में एक्चुअली में होता है क्या? पोलियो क्या है? Result in permanent disability. Permanent disability मतलब स्थायी रूप से किसी एक ऑर्गन को डिसेबल कर देगा। किसी के पैर पतले रह जाते हैं, किसी के हाथ पतले रह जाते हैं, कोई किसी का कोई अंग डिसेबल हो जाता है। तो ये काम है किसका? पोलियो का। उसके बाद अपन देखेंगे एड्स। तो सबसे पहले तो एड्स, सबसे पहला जो क्वेश्चन उठता है ना, सबसे सिंपल, वो कि एड्स का फुल फॉर्म बताओ। एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम। क्या है एड्स का? Acquired immuno deficiency syndrome. इसका वायरस कौन सा है? H I V. H I V का फुल फॉर्म क्या है? Human immuno deficiency virus. क्या? H I V, human immuno deficiency virus. फिर और अब इसके बात करेंगे कि इन्फेक्टेड क्या इन्फेक्ट करता है। तो ये ब्लड में टी लिम्फोसाइट्स को इन्फेक्ट करता है। किसे? ब्लड के अंदर क्या करता है? ब्लड के अंदर जाके टी लिम्फोसाइट्स को ये मारने लगता है। अब इसके बारे में और बताता हूँ आपको, ठीक है। उसका ये फैलता कैसे? Direct contact with body fluid. क्या? डायरेक्ट कॉन्टैक्ट विद मतलब बॉडी फ्लूइड से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आने पर, या फिर इन्फेक्टेड ब्लेड और नीडल। किससे? इन्फेक्टेड ब्लेड और नीडल से। इन्फेक्टेड जो ब्लेड रहती है ना, जैसे किसी को एड्स है, उसने ब्लेड का यूज़ किया, उसे खून निकल आया, उसी सेम ब्लेड को आपने यूज़ कर लिया, तो आपको क्या एड्स होने के चांसेस, संभावना बहुत हद तक बढ़ जाएगी, ठीक है। या फिर नीडल से। इसीलिए कहते हैं कि किसी का यूज़ किया हुआ ब्लेड या कोई भी लोहा ऐसे जो बॉडी में यूज़ रहा उसे दोबारा यूज़ नहीं करना चाहिए, दूसरा करना चाहिए, क्योंकि इन्फेक्शन की अब इतनी सारी बीमारियां हैं फैलने वाली, किसी एक से तो लिपट ही जाओगे, ठीक है। अब बात करते हैं एड्स की। तो एड्स क्या करता है? जैसे ब्लड में जो टी लिम्फोसाइट सेल रहते हैं उन्हें खत्म कर देता है। टी लिम्फोसाइट का काम क्या है? ये किलर सेल्स हैं, ये अगर कोई छोटी मोटी बीमारी होती है उसे मारने का काम करते हैं। अब एक बात बताओ, अगर आपकी बॉडी में इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाए, यानी कि टी लिम्फोसाइट्स खत्म हो जाए, तो क्या होगा? आपको हर छोटी बीमारी लगना शुरू हो जाएगी। जुकाम हुआ, बहुत लंबे समय तक जुकाम चल रहा है चल रहा है, कोई भी बीमारी ठीक नहीं होगी। ये कैसी बीमारी है? एड्स। एड्स एस टी डी बीमारी है। एस टी डी का <coughs> सॉरी एस टी डी का मतलब आप ये नहीं समझना स्टैंडर्ड ट्रंक डायलिंग, ये है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज। क्या? सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज, यानी कि यौन संबंध बनाने से ये बीमारी फैलती है। उसके बाद बात करेंगे डेंगू की। डेंगू डेंगू किससे होता है? डेंगू वायरस से होता है। डेंगू किससे होता है? डेंगू का जो वायरस है उसका नाम है डेंगू वायरस। तो पोलियो का वायरस पोलियो वायरस है, डेंगू का वायरस डेंगू वायरस है। ये इसके इन्फेक्टेड ऑर्गन्स कौन से हैं? ब्लड, तंत्रिका तंत्र और रक्त बिंबाणु। रक्त, अब रक्त बिंबाणु आगे बताता हूँ उसके बारे में। ये फैलता कैसे है? ये मादा एडीज इजिप्टी मच्छर से फैलता है, या मक्खी है शायद, I think मादा एडीज इजिप्टी ये मक्खी है, इसके थ्रू फैलता है, ठीक है। अब रक्त बिंबाणु यानी कि ये क्या करता है? प्लेटलेट्स कम करता है सबसे पहले। जैसे अगर आपने मेरा प्लेटलेट्स वाला वीडियो देखा होगा, ब्लड वाला, तो उसमें मैंने बताया था कि प्लेटलेट की संख्या कितनी रहनी चाहिए, साढ़े तीन से तीन साढ़े तीन से चार लाख प्लेटलेट होनी चाहिए। बट अगर आपको डेंगू है डेंगू है तो इस कंडीशन में आपके प्लेटलेट्स गिर के कितने आ जाएंगे? पचास हज़ार, साठ हज़ार, चालीस हज़ार, जो कि बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं, ठीक है। तो डेंगू का काम क्या है? प्लेटलेट्स, रक्त बिंबाणु। उसके बाद आता है इबोला। इबोला वायरस क्या है? Ebola E D V E D V virus है, ठीक है। उसके बाद ये कौन से इन्हें इन्फेक्टेड करेगा? ब्लड, तंत्रिका तंत्र और मांसपेशियां, अस्थि है। क्या? ब्लड यानी रक्त, तंत्रिका तंत्र, नर्वस सिस्टम, मांसपेशियां और अस्थि। कॉन्टैक्ट क्या? कॉन्टैक्ट सॉइल या मॉस्किटो। मॉस्किटो कैसे? अगर मान लो किसी इन्फेक्टेड सॉइल पे मच्छर बैठा हुआ आके आपकी बॉडी में बैठ गया तो आप इन्फेक्टेड हो जाओगे। इबोला ये कब आया था? सबसे पहले इससे साउथ अफ्रीका में इसे पाया गया था, इसका पहला मरीज जो कि दो हज़ार सत्रह अठारह इंडिया में हमारे असम और केरल से पाया गया था, ठीक है। इबोला ये याद रखना। वैसे अब ये बीमारी नहीं है क्योंकि इसका टीका बन चुका है। उसके बाद बात करते हैं हम इन्फ्लुएंजा। इन्फ्लुएंजा मतलब होता है Common कोल्ड। Common कोल्ड मतलब जो साधारण सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार ये सब आते हैं। ये किस वायरस के कारण आते हैं? ये आते हैं माइक्सो वायरस। किसके कारण आते हैं? माइक्सो वायरस। और ये इन्फेक्ट कौन से तंत्र को करते हैं? श्वसन तंत्र को या ब्लड को इन्फेक्ट करते हैं। तो श्वसन तंत्र को कैसे? हमारे लंग्स को इन्फेक्ट करेंगे, हमारे ब्लड को इन्फेक्ट करेंगे, और खांसी, सर्दी, जुकाम, कफिंग, ये सारी चीज़ें इनमें कैसे? कॉन्टैक्ट बाय एयर। जैसे किसी को अगर जुकाम है, हम उनसे थोड़ा नज़दीक आके बात कर रहे हैं तो उस कंडीशन में हमारे जुकाम होने के चांसेस बहुत हद तक बढ़ जाते हैं, क्योंकि हम एयर एयर के द्वारा कॉन्टैक्ट कर रहे हैं। तो अब हम बात, मैंने आपको देखो वायरस वाली अपनी पूरी बीमारियां ये हो गई। अब वायरस की एक बार जल्दी जल्दी बताता हूँ। चिकन पॉक्स होता है वेरिसोला जोस्टर से, स्मॉल पॉक्स होता है वेरियोला से, मिसेल्स होता है रूबेला, पोलियो पोलियो वायरस है, AIDS H I V, dengue dengue virus, Ebola E D V से, इन्फ्लुएंजा मैक्सो वायरस। अब अपन देखते हैं क्या बैक्टीरिया। बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु। तो जीवाणु का मैंने आपको पहले ही सबसे अच्छा तरीका बता दिया कि जीवाणु में तो ऐसा है कि सिर्फ आप बीमारियों के नाम याद कर लो, इनके वायरस के नाम आपको आंसर में लिखा हुआ ही मिलेगा। जैसे ट्यूबरक्लोसिस यानी टी बी, टी बी का वायरस क्या है? माइक्रोबैक् माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस।
ये इसका इन्फेक्टेड अंग है लंग्स। लंग्स मतलब फेफड़े। ये क्या एयर या फिर सॉइल से। टीबी किससे फैलती है? सॉइल से। अब सॉइल से कैसे फैलती है, सबसे बड़ा सवाल ये है। तो सॉइल से ऐसे फैलती है जैसे किसी व्यक्ति को अगर टीबी है, उसने खांसा या फिर उसने मतलब खांस के अपना जो रहता है, जो कफ रहता है, उसे ज़मीन में थूक दिया। अब वो थूके थूके वो सूख गया। सूखने के बाद क्या हुआ, आप गए, आप पैदल जा रहे हो, आपका जूता उस पर पड़ गया, आप घर आए, आपने अपने हाथ से जूते हटाए, जूते खोले और जूते साइड में रख दिए, आपके हाथ इन्फेक्टेड हो गए। अब आपने क्या किया, बिना हाथ धोए सीधा खाना खा लिया, तो आप इनडायरेक्टली सॉइल से ही तो इन्फेक्ट हुए हो, ठीक है। तो ट्यूबरक्लोसिस किससे फैलता है? सॉइल से या फिर एयर से। एयर से कैसे फैलेगा? वही मान लो उसने कफ जो है वो ज़मीन में पड़ा पड़ा सूख गया, सूख गया, उसके ऊपर से गाड़ी वाड़ी निकल रही, सूखते सूखते मिट्टी की धूल की छोटे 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 कणों में आ गया। उसके बाद आपको पता है कि धूल के कण पूरे एनवायरनमेंट में उड़ते रहते हैं, वो कण अगर आपको आ गए, आपसे कॉन्टेक्ट में आ गए, तो आप इन्फेक्टेड हो जाओगे। इसीलिए एयर एंड सॉइल। उसके बाद बात करेंगे हम एंथ्रेक्स की। एंथ्रेक्स कैसी? ये जानवरों की बीमारी यानी कैटल डिसीज है। कौन सी डिसीज है ये? कैटल डिसीज है। इसका वायरस कौन सा है? Bacillus anthracis. मैंने आपको बताया था बैक्टीरिया में सिर्फ बीमारियां याद कर लेना, वायरस आपको अपने आप नाम लिखे मिल जाएंगे, ठीक है। एंथ्रेक्स या बैसिलस एंथ्रेसिस। इसका जो इन्फेक्टेड ऑर्गन है वो कौन? श्वसन तंत्र, यानी कि आपके श्वसन तंत्र को इन्फेक्ट करेगा। ये कैसे? कैटल कॉन्टेक्ट में, यानी कि आप किसी जानवर के अगर मतलब रख रखाव करते हो, उससे अगर एंथ्रेक्स है तो आपके एंथ्रेक्स होने के चांसेस बहुत हद तक बढ़ जाते हैं। आउटर एनवायरनमेंट मतलब बाहरी, वो उसके पर, ये बाहरी परिवेश से भी आपको ये बीमारी लग सकती है। उसके बाद बात करते हैं पर्ट्यूसिस यानी वूपिंग कफ। वूपिंग कफ मतलब कि बहुत ज़्यादा तेज खांसी आना, ठीक है। ये फैलता है वर्डेला वोर्डेला पर्ट्यूसिस। किससे? वोर्डेला पर्ट्यूसिस। इसका इन्फेक्टेड हम श्वसन तंत्र है, श्वसन तंत्र। ये एयर या ड्रॉपलेट्स, वही एयर सॉइल या फिर एयर या ड्रॉपलेट्स से फैलता है। ये हवा से फैलेगा या फिर ड्रॉपलेट से फैलेगा। जैसे किसी ने आपके सामने खड़ा है, आपसे बात कर रहा है और उसने आपके सामने ही खांस दिया अगर, तो क्या हुआ, उसकी मुंह से खांसने पर कुछ एयर ड्रॉपलेट्स निकली होंगी छोटी छोटी, वो आपके अंदर गई, तो आप यानी कि पर्ट्यूसिस आपको होने की संभावना बहुत हद तक बढ़ जाती है। फिर अपन बात करेंगे डिप्थीरिया की। डिप्थीरिया क्या है? खांसी है ये। इसका वायरस क्या है? माइक्रोबैक्टीरियम डिप्थीरियम। क्या? माइक्रोबैक्टीरियम डिप्थीरियम। ये इन्फेक्टेड ऑर्गन इसका लंग्स है, लंग्स यानी कि फेफड़े। उसके बाद ये एयर एयर एंड ड्रॉपलेट से, ठीक है। फिर अपन देखते हैं टिटनेस। टिटनेस का टीके के लिए आपको एक बात बता दूं, एक टिटनेस का टीका छः महीने तक एक्टिव रहता है। यानी अगर आपने आप एक बार टिटनेस का टीका लगवा लिया तो अगले आने वाले छः महीने तक आपको टिटनेस का टीका लगवाने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। आगे बताऊँ, टिटनेस का जो बैक्टीरिया है वो कौन सा है? क्लोस्ट्रीडियम टिटनई। क्या है? क्लोस्ट्रीडियम टिटनई। उसके बाद जो इन्फेक्टेड अंग है वो है ब्लड या तंत्रिका तंत्र, ठीक है, यानी कि नर्वस सिस्टम या फिर रक्त। ये टिटनेस किससे होता है? खुले घाव से होता है। जैसे कि मान के चलो आपके किसी भी चीज़ की चोट लग गई, किसी भी लोहे से आपकी चोट लग गई पैर में, आपने उसमें कुछ भी नहीं लगाया, <coughs> तो उस कंडीशन में क्या है, आपको टिटनेस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब एक वैक्सीन का नाम सुना होगा आपने, डी पी टी वैक्सीन। क्या? D P T vaccine. इस वैक्सीन के बारे में बस इतना सा पूछा जाता है कि इस डी पी टी का फुल फॉर्म क्या है। तो डी पी टी का सबसे पहला फुल फॉर्म क्या है? डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस और tetanus. Diphtheria, mycobacterium diphtheriae, pertussis, Bordetella pertussis और टिटनेस क्लोस्ट्रीडियम टिटनाई। ठीक है, क्या डी पी टी का फुल फॉर्म क्या है? तो यानी एक टीका लगवा लो डी पी टी का, तो आपका डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस, टिटनेस तीनों का काम करेगा ये। उसके बाद बात करते हैं हम गोनोरिया की। गोनोरिया कैसी बीमारी है? सबसे पहले तो ये एस टी डी बीमारी है। जैसे कि मैंने आपको बताया था S T D sexually transmitted disease, यानी कि यौन संबंध बनाने से गोनोरिया होता है। इसका वायरस है निजेरा गोनोरिया। क्या? निजेरा गोनोरिया। ये इसके इन्फेक्टेड ऑर्गन कौन से? स्किन और ब्लड। ये आपकी ये अपनी त्वचा व रक्त के थ्रू रक्त को मतलब इन्फेक्ट करता है। और ये फैलेगा कैसे? ये कॉन्टैक्ट से फैलेगा। कॉन्टैक्ट मतलब ऑब्वियस है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज अगर यौन संबंध बनाए तो कॉन्टैक्ट तो करना ही होगा ना। दूसरी बात बात करते हैं सिफिलिस की। सिफिलिस क्या है? ये भी एस टी डी बीमारी यानी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज। ये होता है ट्रिपोनेमा, ट्रिपोनेमा पैलिडम। ये वाला याद कर लें सिफिलिस का, क्योंकि बाकी जितने भी बैक्टीरिया वाली बीमारी है सब में आपको बैक्टीरिया के नाम बीमारी से लगभग लगभग मिलते हुए मिलेंगे, बस अकेले सिफिलिस को। ठीक है, सिफिलिस यानी ट्रिपोन ट्रिपोनेमा पैलिडम। इसका इन्फेक्टेड ऑर्गन कौन सा है? ब्लड और स्किन। ये फैलता कैसे? ये कॉन्टैक्ट मानेंगे, यानी एस टी डी है मतलब सीधा सीधा बात है कॉन्टैक्ट। फिर अपन बात करते हैं कॉलेरा की। कॉलेरा यानी हैजा। हैजा किससे फैलता है? हैजा फैलता है वाइब्रियो कॉलेरा से, कॉलेरा। ठीक है, हैजा का बैक्टीरिया कौन सा है? Vibrio cholera. ये है डाइजेस्टिव सिस्टम यानी कि छोटी आंत को इन्फेक्ट करता है। क्या करता है ये? छोटी आंत को इन्फेक्टेड करता है, जिससे हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम इन्फेक्टेड हो जाता है। फैलता किससे? Contaminated food and water. Contaminated मतलब संक्रमित, संक्रमित खाने एवं जल से फैलता है। फिर अपन बात करते हैं लेप्रोसी की। लेप्रोसी कैसा है? कुष्ठ रोग है। कौन सा? कुष्ठ रोग। इसका वायरस है वाइब्रियो लेप्री। क्या नाम, क्या नाम है इसके बैक्टीरिया, सॉरी वायरस नहीं, इसके बैक्टीरिया क्या नाम है? Vibrio leprae. इसका जो इन्फेक्टेड ऑर्गन है वो है ब्लड, बोन्स, तंत्रिका तंत्र, स्किन। मतलब ब्लड मतलब रक्त, बोन्स मतलब हड्डियां, तंत्रिका तंत्र नर्वस सिस्टम और स्किन मतलब त्वचा। इसका जो फैलने का माध्यम वो क्या है? कॉन्टैक्ट है। कॉन्टैक्ट यानी कि कहीं ना कहीं लेप्रोसी भी संबंधित होना चाहिए, वैसे एस टी डी से नहीं है, ये नॉर्मल कॉन्टैक्ट से है। अगर आप किसी लेप्रोसी यानी कुष्ठ रोग वाले से हाथ वाथ मिलाते हैं या फिर उससे गले मिलते हैं तो आपको लेप्रोसी की संभावना बढ़ जाती है। तो आज हमारा ये टॉपिक भी सबसे पहले क्लियर हो गया डिसीज़ वाला, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन उठते हैं वो डिसीज़ में से उठते हैं। ठीक है, हमारा हार्ट हो गया, ब्रेन हो गया, डिसीज़ हो गया, अब हमारा रह गया है क्या? डाइजेस्टिव सिस्टम यानी पाचन तंत्र। तो पाचन तंत्र करने के बाद अपन करेंगे विटामिन एंड मिनरल्स। उसके बाद और अगर कोई टॉपिक बचा होगा तो मैं देख लूँगा। ठीक है, thank you.